हेलो जी, गुड मॉर्निंग, प्रणाम। कैसे हो सब लोग? आशा उम्मीद है कि आप सभी स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। एक नए दिन की शुरुआत हो चुकी है। मेरी तो सुबह जो है साढ़े पाँच बजे से और रात को ना मैंने ये बर्तन धुल के यहीं पर रख दिए थे कढ़ाई के अंदर। तो अभी मैं सबसे पहले उठ के इनको ऊपर लगा रही हूँ और वैसे तो मेरा जो स्टैंड है वो जस्ट सिंक के ऊपर है। तो जैसे उसमें से पानी वगैरह भी गिरता है ना तो वो सिंक के अंदर ही गिरता है, लेकिन फिर भी मैंने ये बर्तन रात में यहाँ पर रख दिए थे। तो सबसे पहले जो है इनको यहाँ पर मैं रख के स्पेस बना देती हूँ, क्योंकि छोटे किचन में ना स्पेस बहुत कम होता है। और चाय भी बना ली है मैंने साथ ही साथ, तो अभी सोच रही हूँ कि बाहर काफ़ी फ्रेश फ्रेश हवा चल रही है, ठंडी हवा चल रही है, तो चाय पीते पीते जो है सब्ज़ी भी काट लेती हूँ। और आज मॉर्निंग में जो है कद्दू की सब्ज़ी बनाने का इरादा है, तो कद्दू की सब्ज़ी काट लेते हैं। और जिस दिन जैसे पहले दिन या फिर रात में अगर बारिश हुई हो ना, तो मॉर्निंग के टाइम पे काफ़ी अच्छा जो है अच्छी हवा चलती है। और आज आजकल ना क्या हो रहा है, अंदर तो उतनी गर्मी हो रही है, चाहे बारिश भी हो रही है चाहे कुछ भी हो रहा है, लेकिन बाहर थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ जाता है। और हमारा जो घर है वो ईस्ट फेसिंग है, तो मॉर्निंग में यहाँ पर सबसे मतलब ईस्ट फेसिंग में जिनके भी घर हैं तो सुबह बहुत जल्दी धूप आ जाती है, तो तब यहाँ पर बैठना नहीं हो पाता। और मैं वैसे ज़्यादातर बैठती नहीं हूँ ऐसे बाहर पे काम वगैरह करने के लिए, क्योंकि मेरी हैबिट है कि एक बार किचन में जाओ तो पूरा काम निपटा के ही बाहर आओ। और मुझे ना मॉर्निंग की चाय बाहर पीने की आदत है, तो इसलिए मैंने सोचा कि सब्ज़ी भी काट लेती हूँ और चाय भी बना लेती हूँ। तो मेरी जो कुकिंग लाइफस्टाइल वाली वीडियोज़ हैं आप लोग काफ़ी पसंद कर रहे हो, उसके लिए थैंक यू सो मच. और आप ना ऐसे ही वीडियोज़ को सपोर्ट करते रहें, शेयर करते रहें और मुझसे कनेक्टेड रहें। तो जैसे भी हो जो भी हो, मैं आप लोगों को रियल दिखाती हूँ, कुछ भी ऐसा फेक और ऐसा कुछ नहीं होता है। तो बस चाय भी मैंने पी ली है, अब चलती हूँ अंदर और जो है सब्ज़ी वगैरह बनाने का काम करती हूँ। तो आज ना हम कद्दू की सब्ज़ी बनाएंगे, काफ़ी सिंपल तरीके से बनाएंगे और इस तरीके से जैसे सब्ज़ी बनाओ तो बहुत टेस्टी होती है। मेरे साथ तो कई बार क्या होता है कि जब ना बहुत सिंपल तरीके से खाना बनाओ, सब्ज़ी बनाओ, दाल बनाओ, कुछ भी बनाओ तो बहुत टेस्टी बनती है, और कुछ ज़्यादा ही उसमें कारस्तानी करो तो बिल्कुल अच्छा नहीं बनता है। तो आप लोग भी कमेंट करके बताना कि आप लोगों के साथ <laughs> मतलब क्या क्या है आपका कुकिंग से रिलेटेड एक्सपीरियंस। मुझे तो ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है कुकिंग वगैरह का। तो चलो रेसिपीज़ देख देख के मैं सीख भी जाऊंगी काफ़ी अच्छा खाना बनाना और आप लोगों के साथ शेयर भी करूँगी। तो कद्दू की सब्ज़ी ना हम लोग छिलके सहित जो है बनाते हैं। आप लोग कैसे बनाते हो वो भी बताना। कई लोग ना छिलका निकाल के बनाते हैं। तो जब तक ये सरसों का तेल गरम हो रहा है तब तक जो है मैं आटा गूंद लेती हूँ, क्योंकि बच्चों के जो है स्कूल के लिए।
स्कूल के लिए जब भी मैं नाश्ता बनाती हूँ तो आटा जो है बासी नहीं करती हूँ और इस वजह से ना मुझे ऐसी आदत पड़ गई है। आज स्कूल तो नहीं है लेकिन मैं आटा हमेशा फ्रेश गूंथती हूँ। बहुत कम ऐसे चांसेस होते हैं कि जो है मैं आटा फ्रिज का रखा हुआ कर लेती हूँ। कितना टाइम लगता है? मुश्किल से पाँच मिनट लगते हैं आटा गूंदने में। उतने में जो है हमारा तेल यहाँ पर गर्म हो जाएगा और सरसों का तेल थोड़ा सा टाइम लेता है गर्म होने के लिए। बस साथ ही साथ में जो है मैंने ये स्लैब भी साफ़ कर दी है और अब हम डालेंगे इसमें जखिया का तड़का। तो जखिया का तड़का मुझे और मेरे बच्चों को अच्छा लगता है और सावन की वजह से लहसुन वगैरह डालना तो हो नहीं पा रहा है। और मैं ना, मैंने यहाँ पर एक गड़बड़ कर दी कि आज मैं ना टमाटर काटना भूल गई। पता नहीं कैसे भूल गई मैं जल्दबाजी के चक्कर में। तो मैंने फिर क्या करा कि टमाटर काटे और उसके बाद ऊपर से डाल दिए। जैसे हम मोटे मोटे इस तरीके से साइज़ से काटते हैं ना तो जल्दी पक जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। सब्जी में नमक वगैरह जब पड़ता है तो अच्छे से पक जाता है टमाटर भी, चाहे बाद में भी डालो आप ना। कई कई सब्जियाँ ऐसी होती कि उनमें चल जाता है। बस फिर मेरे सिंपल तीन मसाले, धनिया पाउडर, नमक और हल्दी पाउडर और मिर्ची वगैरह तो बहुत कम रखते हैं हम लोग, हरी मिर्ची रखते हैं। लेकिन अब ना मैं स्टार्ट करूँगी थोड़ी थोड़ी मिर्ची खिलाना बच्चों को और ख़ुद भी, क्योंकि फिर हम लोग जैसे कभी बाहर जाते हैं, किसी के घर जाते हैं तो हमारे लिए खाना खाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ये देख सकते हैं हमारी कद्दू की जो सब्ज़ी है वो भी बन के रेडी है और अब मैं इसको थोड़ा सा ना मैश करूँगी, इससे ये और भी अच्छी बन जाएगी। और मुझे तो कद्दू की सब्ज़ी चावल के साथ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। आप लोग भी बताना कि कद्दू की सब्ज़ी और भात किस किस को अच्छा लगता है और काफ़ी लोगों को पसंद आता है। और सच में अगर कद्दू मतलब सीज़न का हो, पहाड़ी कद्दू हो तो बहुत टेस्टी होता है। और आप लोग कभी पहाड़ जाओ ना तो कद्दू की सब्ज़ी और भात ज़रूर खाना, बहुत सुंदर होता है, बहुत टेस्टी। तो इस तरीके से ये देख सकते हैं। और ये जो जख्या है ना, जख्या, जख्ये का तड़का भी बहुत अच्छा होता है। हम गढ़वाली में बहुत फेमस है जख्ये का तड़का। और अब जो है सब्ज़ी वगैरह बन गई है तो यहाँ पर बच्चों की ऑनलाइन क्लास भी जो है स्टार्ट हो गई है। ये देख सकते हैं आरव की क्लास यहाँ पर चल रही है और सोना आज पीछे चेयर में बैठी है। तो गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही थी, अब पूरी धूप आ गई है, तो इसलिए मैंने आज दोनों को एक ही कमरे में बिठा रखा है इसे चला के, वरना दोनों अलग-अलग रूम में बैठते थे, लेकिन आज यहीं पर बैठे हैं। और अभी चार पाँच दिन चलेंगी ऑनलाइन क्लास जब तक ये कावड़ मेला ख़त्म नहीं होता, क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो रहा है और हाईवे पे जो स्कूल है ना बस उन्हीं की छुट्टियाँ हैं। तो चलिए bye bye, take care, thanks for watching.